Hello dear student, how are you? I hope all of you are good and all of you are doing great. मैं VICKY KUMAR BAHADUR आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rahul Commerce Academy में। तो आज से हम लोग class 12th के लिए 2024 के एग्जाम के लिए हम लोग योद्धा सीरीज लेकर के आए हैं, जिसमें हम लोग इस सीरीज के रिगार्डिंग सभी सब्जेक्ट के मैं आप लोगों को महा मैराथन क्लासेस दिया करूंगा, जिसमें मैं आप लोगों को सभी सब्जेक्ट का एक साथ, जैसे कि economics, accountancy, BST, BMT, Hindi, English, सब सब्जेक्ट का सेपरेटली महा मैराथन क्लास होगा, जिसमें उसके कंप्लीट पूरे सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि एग्जाम के लिए अभी कम समय है, समय नहीं है कि भाई चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ा जाए। हर एक सब्जेक्ट का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन को मैं आप लोगों को बताया करूंगा। तो इस वीडियो में आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं class 12th economics का पार्ट बी, यानी कि Macro economics समष्टि अर्थशास्त्र का सभी chapters को मिला के मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन में पहले पूछे जा चुके हैं, और ये क्वेश्चंस आपके क्वेश्चन बैंक में मिलेंगे, ये क्वेश्चन आपके गेस पेपर में मिलेंगे, ये क्वेश्चंस आपके MODEL PAPERS में मिलेंगे, ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में मिलेंगे। इतना इंपॉर्टेंट है। देखो बच्चों, बात समझो कि ये जो Macro economics जो पार्ट बी है, एग्जाम में यहां से आप लोगों को 15 क्वेश्चन पूछेगा, 15 क्वेश्चन पूछेगा, 15 चैप्टर है पढ़ने के लिए, एक चैप्टर में 20-30 क्वेश्चन है। तो ऐसे में आप लोग क्या 15 नंबर के लिए क्या 200-300 क्वेश्चन याद कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। तो मैं आप लोगों के लिए एकदम मैराथन क्लास में उतना ही क्वेश्चन बताऊंगा जो आप लोगों को एग्जाम में टेली कर जाएगा। ठीक है, हर एक सब्जेक्ट का वन बाय वन करके बताएंगे। Macro economics अभी स्टार्ट करते हैं और एक एक करके बताएंगे। मैराथन क्लास है, वीडियो लंबा बनेगा, बीच में बोर होकर के जो है वो छोड़ करके वीडियो को मत जाना, नहीं तो मेरा पढ़ाना बेकार, आप लोगों का पढ़ना बेकार। ठीक है, और अपने सभी दोस्तों के बीच इसको शेयर कर देना। आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहा हूं तो ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करो, लाइक जरूर करना, कमेंट जरूर करना और अपने सभी दोस्तों के बीच चैनल को शेयर करके सब्सक्राइब जरूर करवा देना। मैं सभी सब्जेक्ट का पर डे मैराथन क्लास आप लोगों के लिए लेकर के आऊंगा। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं भाई। अब हम लोग ये जो हम लोगों का पार्ट बी है Macro economics, उसका जो पहला चैप्टर है जिसका नाम है समष्टि अर्थशास्त्र का परिचय, यानी Macro economics एंड इंट्रोडक्शन। इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस को हम लोग अभी करेंगे। देखो क्या है, समझो बात को। हाँ, जितने भी क्वेश्चंस मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं उसमें 2 या 3 चैप्टर को मिला करके एक चैप्टर बना हुआ है। ऐसे में क्या होगा, पार्ट बी में अगर आप लोगों का 15 चैप्टर है तो भाई 15 चैप्टर नहीं पढ़ना है, 15 चैप्टर को आपस में मर्ज कर दिया गया है, एक दो चैप्टर को डाल डाल करके एक चैप्टर बना दिया और उस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है वो बताया गया है। हिंदी इंग्लिश दोनों में बताएंगे, एकदम अच्छे से समझना, पढ़ते पढ़ते सारा चीज समझ में आने लगेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1, समष्टि अर्थशास्त्र का अध्ययन का विषय है। The subject of the study of macro economics is. तो हम सबको पता है Macro economics बेसिकली एक ऐसा इकोनॉमिक सेक्टर होता है जहां हम लोग एक इंडिविजुअल चीजों के बारे में यानी एक व्यक्ति के बारे में अध्ययन ना करके पूरे समूह या पूरे देश का अध्ययन करते हैं। जैसे सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी, राष्ट्रीय घरेलू उत्पाद यानी कि आपका सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट, राष्ट्रीय आय यानी नेशनल इनकम, राष्ट्रीय बचत, राष्ट्रीय विनियोग, national income, national saving, national national investment और समग्र सभी चीज़ों को एक साथ, सभी चीज़ों के बारे में, पूरे समूह के बारे में, पूरे देश के बारे में हम लोग Macro economics में यानी कि समष्टि अर्थशास्त्र में पढ़ते हैं। ठीक है, तो बेसिकली ये जो समष्टि अर्थशास्त्र है इसमें हम लोग राष्ट्रीय आय का सिद्धांत यानी the principle of national income के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। पॉइंट नंबर बी पे बोल रहा है उपभोक्ता का सिद्धांत, ए प्रिंसिपल ऑफ कंज्यूमर। तो कंज्यूमर तो एक पर्सन है, एक पर्सन के बारे में माइक्रो economics यानी व्यष्टि अर्थशास्त्र में पढ़ते हैं, जो पार्ट ए का पार्ट है। इसके बाद सी पे बोल रहा है उत्पादक का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ प्रोड्यूसर। तो प्रोड्यूसर और कंज्यूमर तो एक एक पर्सन है, तो इस एक पर्सन के बारे में हम लोग किसमें पढ़ते हैं, माइक्रो में। यहां बोल रहा है मैक्रो में किसके बारे में पढ़ते हैं, तो राष्ट्रीय आय के बारे में पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, समष्टि अर्थशास्त्र अध्ययन है, ठीक है, Macro economics स्टडीज। देखो 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है और आपको पता है कि बोर्ड जो है आप लोगों को रिपीट करता है। तो बोल रहा है समष्टि अर्थशास्त्र अध्ययन है, Macro economics स्टडीज है किस चीज के बारे में, तो ये स्टडी है अर्थव्यवस्था में रोजगार के अवसर यानी employment of opportunities in employment, employment के लिए। देखो कंजम्पशन और इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड यानी कि पूर्ति और मांग की लोच, और ये देखो प्राइस, ये सब माइक्रो economics का पार्ट होता है यानी कि सूक्ष्म अर्थशास्त्र का पार्ट होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री जो है गलती से हमसे छूट गया। क्वेश्चन नंबर फोर देखो, बोल रहा है रोजगार सिद्धांत का संबंध है, employment theory is related to. तो अभी पढ़े एम्प्लॉयमेंट यानी रोजगार देना, तो रोजगार सबके लिए बात करता है, एम्प्लॉयमेंट सबके लिए होता है, तो जब बात सबके लिए होगा तो ये होता है समष्टि अर्थशास्त्र यानी कि Macro economics का पार्ट। क्वेश्चन नंबर फाइव, पूंजी के स्टॉक में वृद्धि कहलाती है, increase in the stock of capital is known as. बोल रहा है कि अगर किसी भी कारण से आपका अगर कैपिटल जो है वो इंक्रीज हो रहा है, आपका स्टॉक जो है वो बढ़ रहा है, स्टॉक बढ़ रहा है आपका, तो पूंजी बढ़ रहा, स्टॉक बढ़ रहा है, इसका मतलब है आपका कैपिटल बन रहा है, आपका स्टॉक बढ़ रहा है इसका मतलब है आपका पूंजी बढ़ रहा है। ठीक है, तो आपका कैपिटल का निर्माण हो रहा है यानी कैपिटल फॉर्मेशन हो रहा है, स्टॉक बढ़ रहा है यानी कैपिटल बन रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है? Which of the following is studies under macro economics. तो भाई बताएं अभी Macro economics में पूरे देश का बात होगा, सबका बात होगा, तो राष्ट्रीय आय बिल्कुल सही बात है, पूर्ण रोजगार बिल्कुल सही बात है, फुल एम्प्लॉयमेंट सबका बात होगा, कुल उत्पादन टोटल प्रोडक्ट सही बात है, तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सही है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर आपका सेवन पे। समष्टि अर्थशास्त्र में अध्ययन किया जाता है Macro economics स्टडीज। तो Macro economics का मतलब होता है एक ऐसा स्टडी जहां इंडिविजुअल चीजों के साथ साथ सभी चीजों के बारे में बात करते हैं, individual unit and aggregate both, सबका बात करते हैं। ठीक है, और हाँ एक चीज आप लोगों को हम समझा दे रहे हैं, हाँ अगर मान लो कभी आप देखो कितना भी एग्जाम का तैयारी करके जाओ, हाँ कभी ना कभी कुछ कुछ ऐसा क्वेश्चन आपको जरूर दिखेगा जो आपको लगेगा कि ये ना आउट ऑफ सिलेबस है, यानी भाई ये तो हम पढ़े ही नहीं है, अचानक भूल जाओगे। तो एक छोटा सा ट्रिक बता दे रहे हैं, अगर मान लो कोई बहुत लंबा क्वेश्चन आपको दिख गया, ठीक है, और उसका ऑप्शन बड़ा लंबा लंबा है, तो उस समय आपको उसका आंसर ना समझ में नहीं आ रहा है क्या होगा, एकदम भूल गए, माइंड काम ही नहीं कर रहा है कि भाई आंसर क्या होगा, बहुत कंफ्यूजन है। तो उस कंडीशन पे ऑप्शन देखना, अगर ऑप्शन डी पे ऑल ऑफ दिस लिखा हुआ मिल जाए तो ऑल ऑफ दिस को टिक मार देना। 90% चांस होगा कि वही क्वेश्चन जो है आपका ऑप्शन डी सही होगा अगर उस पे ऑल ऑफ दिस लिखा है। अगर ऑल ऑफ दिस नहीं लिखा है तो डी सी पे देखना, सी पे A and B both, A और बी दोनों होगा तो दोनों पे टिक मार देना, क्योंकि नहीं तो आप कितने ज्यादा क्वेश्चंस को भाई याद करोगे, कभी ना कभी तो भूलोगे। वैसे कंडीशन पे देखो हमेशा सही हो ये जरूरी नहीं है, लेकिन 90% क्वेश्चन सही है कि वो सही हो जाए तो भाई ठीक है ना भाई, गलत मारने से अच्छा है उसको मारो टिक जिसका मोस्ट प्रोबेबल चांस है कि वो सही हो जाए। आ रहा है समझ में? तो कभी भी आप क्वेश्चन बनाते समय अगर आपको उसका आंसर बिल्कुल समझ में ना आए, ऑप्शन डी पे ऑल ऑफ दिस अगर दिखता है तो उसको आप टिक लगा सकते हो, अगर आपको आंसर बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है तब, नहीं तो अगर समझ रहे हो तो जो आपको राइट आंसर लगता है उसको टिक लगाना। आई मेरी बात समझ में? ठीक है, तो थोड़ा सा हार्ड वर्क के साथ साथ कभी-कभी स्मार्ट वर्क भी करना चाहिए, ठीक है ना। चलो इसी बात पे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जरूर कर देना। चलो आओ क्वेश्चन नंबर 8, अंग्रेजी का शब्द मैक्रो ग्रीक भाषा के शब्द मैक्रो से लिया गया है जिसका अर्थ है। English letter macro has been taken from Greek word macros which means. तो मैक्रो का मतलब होता है भाई बड़ा, माइक्रो का मतलब होता है बड़ा, बड़ा का मतलब होता है व्यापक, बिग, बिग का मतलब होता है ब्रॉड, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा ब्रॉड यानी कि बड़ा, मैक्रो का मतलब होता है बड़ा। क्वेश्चन नंबर 9, देखो क्वेश्चन नंबर 9 पे इतना बड़ा ऑप्शन है, देखो इतना लंबा क्वेश्चन है, पढ़ने का जरूरत नहीं है। ऑप्शन डी पे बोल रहा है ऑल ऑफ दिस, मार दो ऑल ऑफ दिस को, ठीक हो गया, इसका right answer all of this होगा। आया ना, देखो है ना कितना सिंपल। चलो भाई आगे क्वेश्चन नंबर 10, समष्टि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन सा अध्ययन विषय सम्मिलित है? Which subject is included in the subject matter a macro economics. इसमें भी Macro economics में देखो ऑप्शन नंबर डी पे ऑल ऑफ दिस दिया है, तो ऑल ऑफ दिस को टिक मार देंगे। इनमें से सभी एक Macro economics में जो है इन सभी चीजों का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 11, व्यापक अर्थशास्त्र की निम्नलिखित में से कौन सी उपयोगिता है? Which one is utility of macro economics. तो इनमें से सभी भाई ऑल ऑफ दिस एक Macro economics में जो है वो इन सभी को जो है वो यूज किया जा सकता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलो क्वेश्चन नंबर 12, समष्टि अर्थशास्त्र की निम्नलिखित में से कौन सी सीमाएं हैं? Which one is the limitations of micro economics. देखो इसका भी आंसर देखो, अब तो आप बोलोगे सर इसका तो ऑप्शन नंबर डी पे नन ऑफ दिस दिया है, ऑल ऑफ दिस नहीं दिया है, तो नहीं मार पाएंगे। लेकिन बी में देखो बोल रहा है ए एंड बी बोथ, तो इसका मोस्ट प्रोबेबल चांस होगा कि इसका राइट आंसर होगा ए एंड बी बोथ। अब देखो क्यों होगा, इसका रीजन भी है। देखो बोल रहा है लिमिटेशन है, यानी समष्टि अर्थशास्त्र यानी कि Macro economics जो है वो कहाँ लागू नहीं होता है। ऑप्शन ए सामूहिक अर्थशास्त्रिक विरोधाभास, कलेक्टिव इकोनॉमिक पैराडॉक्स, बिल्कुल सही। Macro economics में एक चीजों के बारे में ना पढ़ के सभी को कलेक्टिवली यानी एक साथ पढ़ा जाता है, सही बात है। बी पे बोल रहा है।
व्यक्तिगत इकाइयों की अवहेलना, इग्नोरेंस इंडिविजुअल यूनिट्स, बिल्कुल सही है। माइक्रो Macro economics में इंडिविजुअल चीजों के बारे में नहीं पढ़ा जाता है, इंडिविजुअल चीजों के बारे में माइक्रो में पढ़ा जाता है पार्ट बी ए पे, तो राइट आंसर होगा सी। ठीक है, ये दोनों ही इसका क्या है, लिमिटेशन है। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा स्टॉक है? Which of the following is a stock. Stock का मतलब होता है गुड्स, तो यहां से गुड्स कौन है, संपत्ति यानी कि वेल्थ, ये गुड्स है, बाकी कोई स्टॉक नहीं है। क्वेश्चन नंबर 14, समष्टि अर्थशास्त्र अध्ययन करता है Macro economics स्टडीज, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी Macro economics में ये सब आता है। ठीक है सर जी, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 पे। देखो क्वेश्चन नंबर 15 पे क्या बोल रहा है हम लोगों को, निम्नलिखित में से किस वस्तु के निर्माण में गेहूं एक मध्यवर्ती वस्तु है? Wheat is an intermediate goods in manufacturing of which of the following goods. देखो ये jac board का economics और साइंस, कॉमर्स और साइंस को 2023 में पूछा था ये क्वेश्चन। ठीक है, तो मीडिएटरी गुड्स का मतलब होता है ऐसा गुड्स जो किसी और चीज को बनाने में यूज किया जाता है। जैसे मान लो मैदा, मैदा मीडिएटरी गुड्स है, मैदा से क्या क्या बना सकते हैं, मैदा से पूड़ी बना सकते हैं, मैदा से ब्रेड बना सकते हैं, मैदा से बिस्कुट बना सकते हैं। तो ये मैदा जो है वो मेरा मध्यवर्ती वस्तु कहलाएगा। ठीक है, तो भाई यही बोल रहा है गेहूं से सब बना सकते हैं, गेहूं से ब्रेड बना सकते हैं, गेहूं से बिस्कुट बना सकते हैं, गेहूं से चपाती बना सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा सभी, और देखो डी पे लिखा है ऑल ऑफ these, तो टिक मार देंगे। क्वेश्चन नंबर 16, किसी वर्ष में जीडीपी की गणना में निम्नलिखित में से किस मद को शामिल नहीं किया जाएगा? देखो ये भी 2023 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। Which of the following item is not including in calculation of GDP in a year? GDP का मतलब होता है ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद। अब जब आप जीडीपी को कैलकुलेट करते हो तो वहां सेकेंड हैंड चीजों को आप नहीं जोड़ सकते हो। यानी मान लो कि जब आप एक कार खरीदे थे 1 लाख का, ठीक है, तो इस कार को जब आप स्टार्टिंग में खरीदे थे तो आप इसको जीडीपी, जीबी, जीडीपी में जोड़ दिए थे, लेकिन मान लो कि इस कार को आप यूज किए 1 साल 2 साल और इसके बाद ये सेकेंड हैंड हो गया, तो अब इसको आप बेच दिए, तो बेच देने से जो आपको पैसा मिला आप उसको दोबारा जीडीपी में नहीं जोड़ सकते हो क्योंकि आप उसको पहले में जोड़ चुके थे। तो ये जो सेकेंड हैंड एसेट जो होता है या सेकेंड हैंड सामान जो होता है उसको जीडीपी में जोड़ा नहीं जा सकता है। तो इसका राइट आंसर होगा बी, प्रयुक्त कार का बिक्री मूल्य यानी selling price of a used car, used car को बेचे और उससे जो पैसा मिला उसको जोड़ नहीं सकते हैं। ठीक है सर जी, चलो क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित में से किस विधि से जीडीपी की गणना की जा सकती है? GDP can be calculated by which of the following method, ये भी देखो पूछा हुआ है। तो जीडीपी कैलकुलेट करने का तीन मेथड्स होता है, कौन कौन? पहला मेथड्स होता है मूल्य विधि यानी कि मेथड्स ऑफ वैल्यू एडिशन, दूसरा होता है आय विधि यानी इनकम मेथड, तीसरा होता है व्यय विधि यानी एक्सपेंडिचर मेथड। तो इन तीनों ही मेथड से यूज कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ दिस. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18, और ये लास्ट क्वेश्चन है हम लोगों का पहला लेसन का, इसके बाद पहला लेसन हो जाएगा खत्म।
बोल रहा है किस प्रकार की वस्तु के उपभोग में प्रतिद्वंदिता नहीं होती। In which type of goods there is no rivalry in consumption, मतलब किस गुड्स के कंजम्पशन में जो है वो प्रतियोगिता नहीं होता। तो भाई ऐसा गुड्स जो सार्वजनिक वस्तु है यानी पब्लिक गुड्स है उसमें कंपटीशन नहीं होता है। कंपटीशन इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये गुड्स तो सबके लिए है, सबके लिए है तो कंपटीशन होगा ही नहीं। तो सार्वजनिक वस्तु जो होता है उन सब में कंपटीशन नहीं पाया जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। हो गया पार्ट ए, हम सॉरी पार्ट ए का पहला लेसन हम लोगों को खत्म। आई होप एक एक क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है, मजा आ रहा है तो लाइक करो, शेयर करो और कमेंट जरूर करना और अपने सभी दोस्तों के बीच शेयर कर दो ताकि वो भी आकर के इसको ज्वाइन करके पढ़ ले, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर सत्रह, और हाँ आप लोगों से हम बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि बड़ा लंबा नहीं तो बन जाएगा, ठीक है, इसलिए हम लोग जो है सारा फोकस स्टडी पे रखते हैं, बाकी तो हम लोगों के बीच डिस्कस होता रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, राष्ट्रीय आय और संबंधित समुच्चय यानी national income and related aggregate. अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट हमको बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर नेशनल इनकम के ऊपर क्या न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ सकता है? तो हाँ आ सकता है नेशनल इनकम के ऊपर न्यूमेरिकल क्वेश्चन, और किस तरीके का क्वेश्चन आएगा वो आइडिया आपको मॉडल पेपर को देख करके हो जाएगा। तो जब इस साल का मॉडल पेपर आ जाएगा तो उसके बाद वहां जो न्यूमेरिकल होगा उस टाइप के क्वेश्चंस हम दो तीन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करवा देंगे। अगर पूछना रहा, अगर करना रहा, जैसे कि पिछले साल न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा था, अगर मॉडल पेपर में दिया तो इस साल भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछेगा, मॉडल पेपर आएगा तो हम आप लोगों को बता देंगे, ठीक है। चलो अब इस चैप्टर का हम लोग एमसीक्यू को टारगेट करते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन देखो हम लोगों का क्या बोल रहा है ये, तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी सेवा सम्मिलित है? Which services is included in tertiary sector. देखो तीन क्षेत्र होता है, प्राथमिक, द्वितीय और तृतीयक क्षेत्र, ठीक है। ये परंपरागत तरीका था जिसमें इकोनॉमिक को डिवाइड किया गया है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र, फर्स्ट सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टेरिटरी सेक्टर। और आज के समय में एक मॉडर्न तरीका होता है इन सबको बांटने का, ठीक है। एक होता है जैसे आपका जेनेटिक इंडस्ट्री होता है, एक आपका आता है जैसे कि जेनेटिक इंडस्ट्री, एक आता है आपका कंस्ट्रक्टिव इंडस्ट्री, एक आता है आपका आ, genetic industry, constructive industry, manufacturing industry, और एक आता है आपका आ, आ, genetic industry, constructive industry, manufacturing industry और एक आता है आपका कंस्ट्रक्टिव इंडस्ट्री। चार गो आता है, ठीक है। तो बोल रहा है ये तृतीयक क्षेत्र जो है इनमें से किस चीज में तृतीयक क्षेत्र आता है? तो तृतीयक क्षेत्र को बेसिकली बोला जाता है सेवा देने वाला क्षेत्र, ठीक है। और सेवा सेवा देने वाला क्षेत्र में आता है हम लोगों का कम्युनिकेशन, ठीक है। ये जो हम लोगों का खनन है, ये जो हम लोगों का निर्माण है, ये जो एनिमल हाउसिंग, ये फर्स्ट सेक्टर में आता है, खनन और निर्माण ये सेकेंडरी सेक्टर में आता है, ठीक है। तो राइट आंसर होगा option number C. Question number two पे बोल रहा है द्वितीयक क्षेत्र में कौन सी सेवाएं सम्मिलित है? Which of the following is included in secondary section. देखो 2020 में ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। सेकेंडरी सेक्टर में यहां से कौन आएगा? तो देखो ये जो हम लोगों का इंश्योरेंस है, ये जो बैंकिंग है, ये जो हम लोगों का आपका ये आपका हम लोगों का ये क्या है, व्यापार है, ये सब हम लोगों के लिए क्या है, ये तो सब हम लोगों का तृतीय क्षेत्र में जाता है। सेकेंडरी सेक्टर जो है वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर कहलाता है। तो राइट आंसर होगा हम लोगों का option number D. Question number three पे बोल रहा है एक लेखा वर्ष में किसी देश की घरेलू सीमा में सभी उत्पादों द्वारा जितनी भी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होता है, जिनमें मूल्य ह्रास भी शामिल होता है, उनका बाजार कीमत का योग को कहा जाता है द मार्केट प्राइस। देखो क्वेश्चन में आंसर छुपा है, देखो बोल रहा है द मार्केट प्राइस, देखो मार्केट प्राइस मतलब MP, market price of all final goods and services produce produced in a domestic territory of a country in a year which is known as, तो इसको बोला जाता है एमपी। देखो ऑप्शन में एमपी देखो तो ऑप्शन में कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए पे, तो इसको बोला जाता है जीडीपी एट, देखो इसको कैसे पढ़ेंगे, जीडीपी और नीचे बोला है एमपी, इसको पढ़ेंगे जीडीपी एट मार्केट प्राइस। तो देखो ऑप्शन ए में बोला था एमपी और ऑप्शन में एमपी है, तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है जीएनपी एमपी यानी कि gross national product at market price, ये कब निकलता है, फॉर्मूला है और हमको लग रहा है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट और हमको लगता है कि इस साल आपको ये क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, तो फॉर्मूला होता है आपका जीएनपी एट मार्केट प्राइस का फॉर्मूला होता है GDP at market price plus विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय। ठीक है, GDP at MP plus net factor income from abroad, इसको याद रख लेना, ये फॉर्मूला है बहुत इंपॉर्टेंट है, हमको लगता है इस साल ये फॉर्मूला पूछेगा। सेम क्वेश्चन नंबर फाइव भी बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल है, एनएनपी यानी net national product, net national product at market price, तो ये कैसे निकलता है, तो भाई इसको जब हम लोग डेप्रिसिएशन को माइनस कर देते हैं, जो जीएनपी आया है, जीएनपी जब इससे माइनस कर देते हैं डेप्रिसिएशन को, तो मेरा निकल करके आ जाता है एनएनपी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। फॉर्मूला है, याद रखना, एग्जाम में मोस्ट प्रोबेबल चांस है पूछेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे बोल रहा है राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में किसे शामिल किया जाता है, which one is including in national income. जब हम लोग नेशनल इनकम कैलकुलेट करते हैं तो उसमें लगान यानी कि रेंट, मजदूरी यानी कि वेजेज, वेतन यानी कि सैलरी, ब्याज यानी कि इंटरेस्ट, लाभ यानी प्रॉफिट, ये सबको हम लोग उसके अंदर जोड़ते हैं। क्योंकि नेशनल इनकम का मतलब है कि एक देश का आदमी लोग टोटल कितना कमाया, तो कहां से पैसा कमा सकता है, रेंट से कमा सकता है, वेजेज से कमा सकता है, सैलरी से कमा सकता है, इंटरेस्ट से कमा सकता है, प्रॉफिट से कमा सकता है। तो इन सभी को हम लोग जोड़ देंगे किस चीज के कैलकुलेशन में, नेशनल इनकम यानी राष्ट्रीय आय का गणना करने में। ठीक है, तो राइट आंसर होगा इसका डी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। देखो 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। एक अर्थव्यवस्था में कौन सा क्षेत्र सम्मिलित है, which sector is included in a economy. तो जब एक इकोनॉमी हम अभी बताएं तीन सेक्टर आता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टेरिटरी, प्राथमिक, द्वितीय, तृतीयक, तो तीनों होता है। तो इसका राइट आंसर होगा इनमें से सभी, ऑल ऑफ दिस. और हम बताएं हैं अगर आपको ऑप्शन में कंफ्यूजन है, डी पे ऑल ऑफ दिस दिखा तो मोस्ट प्रोबेबल चांस होता है कि वही होता है।
आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे, लाभ में, लाभ के निम्नलिखित में कौन से घटक हैं? Which one is a components of profit. बोला गया है प्रॉफिट का यहाँ से कौन कौन सा कंपोनेंट है, तो प्रॉफिट का कंपोनेंट सब होता है, ऑल ऑफ दिस, ये सब चीज जो है वो प्रॉफिट में आता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन पे बोल रहा है सकल राष्ट्रीय उत्पाद की गणना में निम्नलिखित में किसे सम्मिलित नहीं किया जाता है? Which of the following is not included in calculation of gross national product, यानी कि जीएनपी। और ये 2017 का पूछा गया क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो जब कभी भी हम लोग जीएनपी का कैलकुलेशन करते हैं तो यहां से हम लोग इन दोनों ही चीजों को जो है वो शामिल नहीं करते। एक तो पुरानी वस्तु सेकेंड हैंड चीज को शामिल नहीं करते हैं, और मध्यवर्ती वस्तु यानी कि मेडिएटरी गुड्स, यानी राइट आंसर होगा ए एंड बी बोथ, इन दोनों को शामिल नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, चक्रीय प्रवाह के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा शामिल है? Which one of the following is included in circulation. तो भाई सर्कुलेशन दो तरीके का होता है, एक होता है वास्तविक प्रवाह यानी कि रियल फ्लो, और एक होता है मौद्रिक प्रवाह यानी कि आपका मनी फ्लो। तो इसका राइट आंसर होगा option number D, A and B both. और पता है ना फ्लो कितने टाइप्स का होता है, कितने लेवल्स का होता है? तीन लेवल्स का होता है। एक होता है टू लेवल फ्लो, एक होता है थ्री लेवल फ्लो, और एक होता है फोर्थ लेवल फ्लो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन, स्टॉक के अंतर्गत निम्नलिखित में निम्नलिखित में कौन शामिल है? Which one of the following is included in stock. Stock में यहां से हम किसको जोड़ सकते हैं? तो हम अभी बताएं, अगर ऑप्शन पे ऑल ऑफ दिस दिखा तो मार दो ऑल ऑफ दिस को ठीक, इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर बारह, प्रवाह के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन शामिल है? सेम बात है भाई, ऑल ऑफ दिस बोला तो ऑल ऑफ दिस को मार दो। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 2019 में पूछा है। जितना भी क्वेश्चन हम आप लोगों को करवा रहे हैं, एक एक क्वेश्चन अच्छे से करना बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है भाई, बोर तो नहीं ना हो रहे हैं, वीडियो चूंकि लंबा बनने वाला है तो बोर नहीं होना, कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ लो। ठीक है, बोर होना नहीं और भागने का कोशिश नहीं करना। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर तीन तेरह बोला गया है तीन क्षेत्रीय मॉडल में निम्नलिखित में से कौन शामिल है? Which one is included in three three sector model. हम अभी बताएं चार तरीके का होता है ना, तो थ्री सेक्टर मॉडल मॉडल में तीनों आता है, फैमिली, फार्म और गवर्नमेंट। ये होता है तीन सेक्टर मॉडल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ दिस। अच्छा, टू सेक्टर मॉडल में कौन कौन आता है? टू सेक्टर मॉडल में आता है फैमिली और फार्म। ठीक है, फोर्थ सेक्टर मॉडल में यानी चार सेक्टर में ये तीनों तो रहेगा, एक और यहाँ पे जो है वह फाइनेंशियल मार्केट आ जाता है बीच में, यानी वित्तीय बाजार एक यहाँ पे ऐड हो जाता है, तब वो चार लेवल बन जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्राथमिक क्षेत्र यानी कि प्रियोरिटी सेक्टर में सम्मिलित होता है। ये भी देखो 2017 और 2020 में रिपीटेड क्वेश्चन है। प्रियोरिटी सेक्टर इंक्लूड, तो प्राथमिक सेक्टर में क्या आता है? तो भाई प्राथमिक सेक्टर में जो है वो इनमें से सब आता है। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का ऑप्शन नंबर डी। ठीक है।
प्राथमिक सेक्टर, हाँ ठीक। क्वेश्चन नंबर पंद्रह बोल रहा है जीएनपी और एनएनपी में क्या संबंध है? What is the relationship between GNP and NNP. देखो 2023 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो जीएनपी और एनएनपी अभी अभी हम आप लोगों को फॉर्मूला बताए थे, क्या बताए थे फॉर्मूला? फॉर्मूला बताए थे NNP is equal to GNP minus depreciation. तो राइट आंसर होगा पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी। अभी हम फॉर्मूला बताए थे ना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, स्टॉक चर का एक उदाहरण है, an example of stock variables is. Stock variables यहां से क्या होता है, ठीक है, यानी किस चीज को हम लोग यहां से स्टॉक वेरिएबल जो है वो कंसिडर करेंगे। तो स्टॉक बढ़ रहा है, स्टॉक घट रहा है, यानी कि आपका कैपिटल बन रहा है, तो इसको कैपिटल को कंसिडर किया जाता है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह पे बोल रहा है राष्ट्रीय आय के आकलन में किसी वस्तु या सेवा के मूल्य एक से अधिक बार शामिल करना कहलाता है। दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन है। To include the value of goods और services more than one times while calculating national income is called. एक से ज्यादा बार अगर एक ही नेशनल इनकम को कैलकुलेट कर दिए तो वो कहलाता है हम लोगों का दोहरा गणना, यानी कि डबल अकाउंटिंग। क्वेश्चन नंबर अठारह भी 2023 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, जीडीपी और एनडीपी में क्या संबंध होता है? तो हम अभी बताएं भाई जीडीपी और एनडीपी में क्या संबंध होता है, तो इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर रुको एक मिनट देखने दो, हाँ इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का option number B, GDP is equal to NDP into depreciation, ठीक है, ये सम्मिलित होता है। ये नहीं पूछ रहा है एनएनपी नहीं पूछ रहा है, एनएनपी नहीं पूछ रहा है, ये पूछ रहा है कि जीडीपी और एनडीपी में क्या रिलेशन है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। एनएनपी नहीं बोल रहा है, मतलब नेट नेशनल नेट नेशनल प्रोडक्ट नहीं बोल रहा है, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट और नेशनल डोमेस्टिक प्रोडक्ट में बोल रहा है क्या फर्क है, क्या रिलेशन है, ठीक है। चलो हो गया, इतना ही आपको करना है उस टॉपिक से। अब हम लोग आते हैं ऑप्शन क्वेश्चन नंबर हम लोगों का ये जो एट है उसमें आते हैं लेसन एट, आय एवं रोजगार का निर्धारण, determination of income and employment. इसके अंदर भी दो तीन चैप्टर इंक्लूड होगा आपका, ठीक है, और इससे क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है भाई। बोर होकर के मत भाग जाना, वीडियो थोड़ा सा लंबा बनेगा लेकिन भाई पढ़ना तो पड़ेगा, ठीक है ना, तो इंटरेस्ट लेकर के पढ़ो उन चीजों को। आगे आते हैं क्वेश्चन, इस चैप्टर का क्वेश्चन नंबर वन, कीन्स के सिद्धांत का संबंध किससे है? Keynes theory is associated with. तो जो कीन्स का जो थ्योरी है वो बताता है आपको, कीन्स का जो रोजगार सिद्धांत है, यानी कीन्स ने जिन रोजगार सिद्धांतों को प्रतिपादन किया था उन्होंने इन सभी चीजों के बारे में बताया था, ऑल ऑफ दिस, ठीक है, सब चीज कीन्स के रोजगार सिद्धांत में सम्मिलित था। क्वेश्चन नंबर टू, देखो क्वेश्चन नंबर टू का भी आंसर देखो ऑप्शन में ऑल ऑफ दिस दिया है तो ऑल ऑफ दिस इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, कीन्स का गुणक सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके बीच संबंध स्थापित करता है? Keynes multiplier establishes relationship between. तो ये बताता है कि भाई आप जो है वो किस तरीके से बचत करोगे और बचत को किस तरीके से इन्वेस्ट करोगे, यानी सेविंग किस तरीके से करोगे और सेविंग को इन्वेस्टमेंट किस तरीके से करोगे। आई एस आई, एस से सेविंग, आई से इन्वेस्टमेंट, इसके बारे में बताता है। तो थ्री का राइट आंसर होगा हम लोगों का, एक मिनट रुको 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 रुको।
बचत और निवेश के बीच संबंध, निवेश, अह, निवेश और आय, सॉरी सॉरी निवेश तथा आय के बीच संबंध, इन्वेस्टमेंट इन इनकम, यानी कि इनकम आएगा तब जाके उसका इन्वेस्टमेंट होगा। पैसा कमाओ और इन्वेस्ट करो, पैसा कमाओ और इन्वेस्ट करो। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा थ्री का, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं, गुणांक को निम्नलिखित में से किस सूत्र द्वारा व्यक्त किया जा सकता है? Multiplier can be expressed as, तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर के। फॉर्मूला याद रखना, इसके ऊपर हम लोग अभी न्यूमेरिकल पढ़ेंगे, ठीक है। K is equal to triangle Y by triangle I, ठीक है, याद रखना फॉर्मूला, न्यूमेरिकल पढ़ेंगे इसके ऊपर। पांच पे बोल रहा है कीन्स के गुणांक को निम्नलिखित में कौन से तत्व प्रभावित कर सकता है? Which factor affects Keynes multiplier, कौन सा चीज कीन्स के मल्टीप्लायर को इफेक्ट कर सकता है? तो भाई सी पे बोल रहा है A and B both, A और बी दोनों, तो राइट आंसर होगा ए एंड बी बोथ, ठीक है, उतना ज्यादा सोचने का जरूरत नहीं है इसको। क्वेश्चन नंबर सिक्स, एमपीएस का मान होता है, MPS the value of MP MP sorry MPC का मान होता है, तो एमपीसी जो होता है उसका फुल फॉर्म होता है आपका मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, और एमपीसी का मान होता है जीरो से अधिक किंतु एक से कम, यानी एमपीसी का जो वैल्यू आएगा वो जीरो से ज्यादा होता है लेकिन एक से कम होता है। देखो इसको हम लोग न्यूमेरिकल क्वेश्चन में आगे पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर एट पे बोल, सेवन पे बोल रहा है अव्यवस्थित अंतराल माप बताता है, deflationary gaps shows the measurement of. देखो क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में आंसर इसका छुपा है। बोला गया है डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्शन मतलब होता है घटना, डिफ्लेक्शन मतलब होता है घटना, घटना का मतलब होता है डिफिशिएट। क्या होता है भाई? डिफिशिएट। अब ऑप्शन में देखो यहाँ डिफिशिएट है तो राइट आंसर होगा डिफिशिएट। मुद्रा अव्यवस्थित अंतराल का मतलब होता है न्यून मांग की मात्रा, यानी डिफ्लेक्शन हो रहा है आपका डिमांड, डिमांड घट रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट बोला गया है कीन्स के अर्थव्यवस्था में न्यूनतम मांग की दशा को निम्नलिखित में किस नाम से पुकारा जाता है? Which of the following is known as the state of deflection deficit in Keynes Keynesian economy. तो इसका एट का हम लोगों का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एट का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अपूर्ण रोजगार संतुलन, under full under full employment equilibrium, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। आगे बोल रहा है क्वेश्चन पे नाइन नंबर पे अव्यवस्थित अंतराल की दशाएं in the situation of deflationary gap. तो बोल, बोल रहा है कि अभी हम लोग पढ़े कि जब डिफ्लेशनरी गैप होता है, यानी जब कभी भी गैप बनता है, तो हम लोग अभी क्या पढ़े, ऊपर अभी हम बताए थे ना डिफ्लेक्शन हो रहा है, डिफ्लेक्शन हो रहा है मतलब जो डिमांड है वो कम होगा। ऑप्शन में ढूंढो तो डिमांड कम हो रहा है, मांग कम हो रहा है, ऑप्शन में कहीं लिखा है मांग कम हो रहा है? नहीं, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि जब डिफ्लेक्शन होता है तो उससे मांग घटता है। अभी तो हम लोग पढ़े थे आगे, मांग घटता है, मांग घटता है, कहां मांग घट रहा है? नहीं घट रहा है, ऑप्शन में नहीं ना दिया है, तो राइट आंसर होगा हम लोगों का इसका ऑप्शन नंबर सी डी।
आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट, ये हो गया हम लोगों का एट हो गया, आगे बढ़ते हैं नाइन हो गया ना। क्वेश्चन नंबर टेन, कीन्स के अनुसार अर्थव्यवस्था में आय एवं रोजगार का संतुलन स्थापित होता है जहां, देखो सिंपल बोल रहा है आय एवं रोजगार, तो आय एवं रोजगार स्थापित होगा जहां इक्वल होगा, क्या होगा, बराबर होगा। देखो ऑप्शन में देखो यहाँ पे बराबर का सिंबल है, यानी बराबर होगा, एडी बराबर होगा एएस का। एडी मतलब होता है एग्रीगेट डिमांड, वो किसके बराबर होगा, एग्रीगेट सप्लाई का, यानी सामूहिक मांग जो है वो सामूहिक पूर्ति के बराबर होता है, तब जाके वहां जो है वो संतुलन की अवस्था में होता है, बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, कीन्स के रोजगार सिद्धांत निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? 2018 का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। On which factor Keynesians theory of employment depends, किस थ्योरी पे जो है ये डिपेंड होता है? तो हम लोगों का 11 का राइट आंसर होगा option number A, effective demand पे जो है ये बेस्ड होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन ट्वेल्व पे, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट। पूर्ति स्वयं ही मांग का सृजन करती है, निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादन किया? Supply creates its own demand, who gave this law. Supply अपना डिमांड जो है वो खुद कर लेता है, किसने ये कहा? कहा, और कहा को इंग्लिश में क्या बोला जाता है? से। कहा को बोला जाता है से, तो से याद रखना। किसने कहा था भाई? जे बी से ने कहा था कि पूर्ति स्वयं ही मांग का सृजन कर लेता है, सप्लाई क्रिएट्स इट्स डिमांड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, 2020 और 23 में पूछा था, most important. Journal theory of employment interest and money नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? किसने इस पुस्तक को लिखा था? तो जे एम कीन्स ने इस पुस्तक को लिखा था, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये हो गया क्वेश्चन नंबर इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन हो गया। आगे आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बोला गया है कीन्सियंस विचारधारा के अंतर्गत आय के संतुलन का निर्धारक निम्नलिखित में कौन है? Which one of the following is the determining factor of equilibrium income in Keynesian view point. तो इनकम जो है केनेसियन व्यू पॉइंट के रिगार्डिंग इनकम जो है वो दोनों पे डिपेंड करता है। अभी बताए थे ना, बराबर कहाँ होगा? जहां एडी बराबर होगा किसका? एएस का। एडी मतलब एग्रीगेट डिमांड किसके बराबर होगा? एग्रीगेट सप्लाई का, यानी सामूहिक मांग सामूहिक सप्लाई के बराबर होगा, यानी दोनों होना चाहिए, वहीं पे जो है वो संतुलन होता है, यानी इक्विलिब्रियम होता है, जहां एडी बराबर होगा एएस का। आया समझ में? चलो क्वेश्चन नंबर पंद्रह, देखो ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इस साल पूछा था और इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हम डायरेक्ट पढ़ रहे हैं, बोल रहे हैं कि एमपीएस 0.2 है, तो बोल रहा है कि आप बताओ इसका मल्टीप्लायर। तो भाई मल्टीप्लायर निकालने का फॉर्मूला दो होता है, हम इजी फॉर्मूला बता रहे हैं। Multiplier is equal to one by MPS, ठीक है, तो वन बाय एमपीएस है जीरो पॉइंट टू। अब देखो जब जीरो पॉइंट टू है तो ये वन बाय जो ये जीरो पॉइंट टू है ये पॉइंट हटेगा, तो ऊपर इंटू डाल के वन और पॉइंट के बाद एक डिजिट था टू तो यहाँ जीरो लगेगा, यानी टेन बाय टू, यानी ये कट के कितना आया फाइव, और फाइव कितना है ऑप्शन नंबर बी पे, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आ गया समझ में? ठीक है, चलो।
आगे क्वेश्चन नंबर 16, निवेश गुणांक है इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर का ये और ये दोनों फॉर्मूला होता है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17, ये भी देखो रिपीटेड क्वेश्चन है, निवेश के निर्धारक घटक कौन सा है, which is the determining factor of investment, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ए और बी दोनों इसका राइट आंसर होगा। एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, आ, मांग ना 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 गलत है जी। निवेश गुणांक, तो निवेश गुणांक डिपेंड करता है आपका इंटरेस्ट रेट पे, किस पे भाई, इंटरेस्ट रेट पे डिपेंड करता है, ठीक है, option number B. Question number 18, मंदी वह अवस्था है जब अर्थव्यवस्था में recession is the state when in the economy. देखो मंदी वो अवस्था होता है जहां प्रोडक्शन जो होता है ना, प्रोडक्शन भी गिर रहा है, यानी कि उत्पादन भी घट रहा है और लोगों का रोजगार भी घट रहा है, एम्प्लॉयमेंट भी गिर रहा है, दोनों गिर रहा है, प्रोडक्शन भी गिर रहा है, एम्प्लॉयमेंट भी गिर रहा है, यानी कि उत्पाद भी घट रहा है और रोजगार भी घट रहा है, ऐसे स्थिति को मंदी कहा जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, रोजगार तथा उत्पादन स्तर गिरता है, employment and production level falls गिरता है। क्वेश्चन नंबर 19, ये देखो 2023 का क्वेश्चन है, उपभोग फलन C is equal to A plus B Y में स्वतः उपभोग है, मतलब अपने आप क्या क्रिएट्स हो जाता है। तो याद रखना ये जो ए है यानी C is equal to ये जो ए है, ए अपने आप क्रिएट हो गया है। अच्छा अगर ऐसे बोलेगा C is equal, अगर ऐसे बोलेगा C is equal to 100 plus B twenty, तो बोलो बोलेगा कि इसमें कौन अपने आप क्रिएट हो गया, तो ये इक्वल टू के बाद यहाँ क्या है 100 है, तो 100 अपने आप क्रिएट होगा, इसको टिक लगाएंगे। आया समझ में? तो इक्वल टू के बाद ये जो ए है ना, ए अपने आप क्रिएट हो गया है, इसको याद रखना। उतना ज्यादा इसके पीछे रॉकेट साइंस के पीछे नहीं पड़ना है, नॉर्मल याद रखना, छोटा सा ट्रिक। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे, उपभोग फलन C is equal to 100 plus 0.5 Y क्या अपने आप बन गया, तो अभी बताएं इक्वल टू के जस्ट बाद 100 अपने आप बना है, तो इसका राइट आंसर होगा 100। आगे क्वेश्चन नंबर 21, एमपीसी के मान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ये फॉर्मूला है, आपको इस चीज को याद रखना होगा। अभी बताएं, अभी हम बताए थे कि एमपीसी जो होता है, अभी एक एमसीक्यू पढ़े थे ना कि एमसीक्यू जो होता है वो जीरो से अधिक होता है लेकिन एक से क्या होता है, कम होता है, तो जीरो से अधिक होगा लेकिन एक से कम होता है एमपीसी। आया समझ में? ठीक है, इसका लिए ये ये जो इक्वेशन है ये सही है। जीरो से ये बताता है जीरो से अधिक, जीरो से अधिक है लेकिन एक से क्या है, कम है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर 22 पे बोल रहा है, देखो हम डायरेक्ट बता रहे हैं एमपीसी।
MPC is equal to zero point four है तो एमपीएस का मान बताओ, एमपीएस क्या होगा? तो फॉर्मूला होता है MPS is equal to one by MPC, ठीक है। तो वन बाय एमपीसी है हम लोगों का 0.4 घटेगा तो 0.6 आएगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आर्ट्स वालों को 2023 में पूछा था, ठीक है। चलो भाई हो गया हम लोगों का ये भी चैप्टर जो है हम लोगों का हो गया खत्म, यानी तीन चैप्टर पढ़ लिए। इन तीन चैप्टर के अंदर में जो है वो काफी सारे यूनिट्स थे, यानी काफी सारे सब चैप्टर थे जिनको पढ़ लिए, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आते हैं जिसका नाम है मुद्रा और बैंकिंग, मनी एंड बैंकिंग। और पता है इस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव तो पूछेगा ही पूछेगा, इससे सब्जेक्टिव भी पूछेगा। हम बता दे रहे हैं इस चैप्टर से आप लोग कौन कौन सा सब्जेक्टिव कर लेना, ठीक है। पहला सब्जेक्टिव कर लेना आप, मुद्रा क्या है, इसके इसके कार्यों को बताइए। What is money, give its function. मुद्रा के कार्य, तीन कार्य होता है ना वो सब। दूसरा, व्यापारिक बैंक क्या है, इसको कार्यों को बताइए। What is commercial bank, explain its functions. तीसरा क्वेश्चन कर लेना, केंद्रीय बैंक क्या है, इसके कार्यों को बताइए, यानी कि व्हाट इज सेंट्रल बैंक, यानी आरबीआई क्या है, इसका काम। और एक क्वेश्चन कर लेना, व्यापारिक बैंक और केंद्रीय बैंक में अंतर, difference between commercial bank and RBI, central bank में डिफरेंस। और अगर एक क्वेश्चन कर सकते हो, आप बोलोगे सर कितना बता रहे हो, मान लो पांच क्वेश्चन हम दे रहे हैं और इसी में से तो लॉन्ग में पांच क्वेश्चन में से एक पांच नंबर का क्वेश्चन लड़ गया तो बल्ले बल्ले। एक क्वेश्चन कर लेना कि केंद्रीय बैंक द्वारा साख का सृजन कैसे किया जाता है, how is credit credit creation by Reserve Bank of India, RBI के द्वारा क्रेडिट क्रिएशन किस तरीके से किया जाता है, साख का निर्माण। ये पांच क्वेश्चन कर लेना, हम 100% श्योर बोल रहे हैं कि इन्हीं पांचों में से एक लॉन्ग क्वेश्चन आपको पांच नंबर का देगा। देखो एक महीने का समय है एग्जाम के लिए, इन पांच क्वेश्चन को तैयारी कर लो, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है। चलो भाई अब मनी एंड बैंकिंग टॉपिक पे आते हैं और इसके एक एक करके एमसीक्यूज को करते हैं। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे? Money is what money does, who said this. 2023 इस साल के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट, 2023 में यह क्वेश्चन हमको लगता है पूछेगा। बोल रहा है मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे, किसने कहा था? तो देखो याद रखने का तरीका बता रहे हैं, मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे, यानी कि पैसा, पैसा पैसा करते रहता है, जब देखो तब खाली पैसा, हट हट रे हट रे, जब देखो तब खाली पैसा। क्या बोल रहे हैं हम? हट रे हट रे, जब देखो तब खाली तुम तो पैसा मांगता है, हट रे हट रे, पैसा नहीं है मेरे पास, हट रे पैसा नहीं है, हट रे। तो हट रे से आपको याद रख लेना है हट ले। देखो हट रे से क्या याद रख लेना है आपको, हट ले, हट रे मेरे पास पैसा वैसा नहीं है, ठीक है, हट रे। तो इसको राइट आंसर होगा इसका हार्टले विदर्स, यानी कि हार्टले विदर्स। देखो कितना सिंपल तरीका हम बता दिए ना, पैसा मांग रहा है आपके पास पैसा नहीं है, आप बोलेंगे हट रे मेरा पास पैसा नहीं है, ठीक है, तो हर्टले इसका राइट आंसर होगा। ट्रिक याद रहेगा, सब याद रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू, बोला गया क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है? Which of the following is not a functions of money. तो मनी का फंक्शंस पता है यहां से क्या नहीं है? प्राइस स्टेबिलिटी, कीमत स्थिरता, ये मनी का फंक्शन नहीं है। बाकी सब विनिमय का माध्यम यानी मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, मूल्य का संचक स्टोर ऑफ वैल्यू है, इकाई लेखांकन की इकाई यूनिट ऑफ अकाउंट सब है। कौन नहीं है? तो कीमत स्थिरता नहीं है, ये इसका कार्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री बोल रहा है व्यापारिक बैंक यानी कमर्शियल बैंक, कमर्शियल बैंक कौन होता है? ऑप्शन नंबर ए नोट निर्गमित करते हैं, इशू करेंसी नोट्स। नहीं भाई, करेंसी नोट भारत में करेंसी नोट यानी कि कागज का जो नोट होता है वो छापने का काम कौन करता है? आरबीआई। कमर्शियल बैंक नहीं। कमर्शियल बैंक क्या होता है? कमर्शियल बैंक यानी व्यापारिक बैंक वो बैंक होता है जैसे हम लोग जो भी देखते हैं State Bank of India, Bank of India, Punjab National Bank, Punjab and Sind Bank, Canara Bank, हम जो भी ये बैंक देखते हैं ना, सब का सब बैंक मेरे लिए व्यापारिक बैंक है यानी कमर्शियल बैंक है। नॉर्मली कमर्शियल बैंक वो होता है जो लोगों का अकाउंट अपने यहाँ खुलवाता है, लोगों से पैसा डिपॉजिट लेता है और अलग अलग लोन उपलब्ध कराने का काम करता है। एटीएम देता है, क्रेडिट कार्ड देता है, डेबिट कार्ड देता है, बैंकिंग फैसिलिटी देता है, लॉकर सुविधा देता है। ये कहलाता है मेरा कौन? व्यापारिक बैंक। नोट व्यापारिक बैंक नहीं छापता है, नोट छापता है आरबीआई, व्यापारिक बैंक नहीं भाई। ये Bank of India, State Bank of India क्या ये नोट छापता है? नहीं। इसके बाद ग्राहकों से जमा स्वीकार करता है, एक्सेप्ट डिपॉजिट फ्रॉम कस्टमर, हाँ डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है। ग्राहकों को ऋण देना, प्रोवाइड लोन टू कस्टमर, हाँ बिल्कुल लोगों से जमा लेता है और लोन देता है, बिल्कुल। तो इसका राइट आंसर होगा option number D, A N C, sorry B N C both, ठीक है। तो राइट आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर फोर, साख मुद्रा का विस्तार होता है जब नगद कोष अनुपात credit money is increased when CRR. अब आप बोलोगे कि सर सीआरआर क्या होता है, तो देखो सीआरआर का मतलब हम समझा दे रहे हैं, इसका मतलब होता है cash reserve, cash reserve ratio. अब ये होता क्या है, ध्यान से समझना, ध्यान से इस चीज को समझना। हाँ, होता क्या है कि जितना भी भारत का सबसे बड़ा बैंक, बैंकों का बैंक आरबीआई है। आरबीआई जो है यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है, भारत में जितने भी बैंक है, चाहे वो प्राइवेट बैंक हो या पब्लिक बैंक हो, जितने भी कमर्शियल बैंक है यानी जितने भी हम लोगों के आपका व्यापारिक बैंक है, इन सभी को कंट्रोल करने का काम करता है। जैसे मान लो हम लोग जो है, हम जनता लोग जो है अपने कोई भी बैंक में पैसा जमा करते हैं तो बैंक सारा पैसा अपने पास कभी नहीं रखता है, बैंक जो है उन सारे पैसे को आरबीआई को भेज देता है। और आरबीआई जो है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है, ये एक रेशियो तय कर दिया है कि देखो अगर आपके यहाँ सपोज कर लो, हम बस समझा रहे हैं, सपोज कर लो कि आपके पास अगर 10 लाख रुपया जमा हुआ है तो आप 10 लाख रुपया बैंक में नहीं रखोगे, यानी बैंक अपने पास 10 लाख रुपया नहीं रखेगा, बैंक बोलेगा कि इस, आरबीआई बोलेगा कि इसका कुछ हिस्सा आप अपने पास रखो।
Five percent, ten percent, twenty percent, एक रेशियो बता देगा कि देख बेटा इतना रुपया तुम अपने ब्रांच में रखो और बाकी सब तुम हमको भेज दो। ये कहलाता है सीआरआर, यानी कैश रिजर्व रेशियो। अपने पास तुम इतना रिजर्व रखेगा और बाकी सब हमको आरबीआई को तुम भेज देगा, ठीक है। अब यही बोल रहा है कि सपोज कर लो कि अगर ये आरबीआई का ये जो सीआरआर रेशियो है अगर ये विस्तार विस्तार हो जाता है, यानी सीआरआर अगर बढ़ गया, सीआरआर क्या हो गया, बढ़ गया, इसका मतलब है सपोज कर लो कि पहले आरबीआई बोलता था सपोज कि भाई फाइव परसेंट पैसा तुम अपने पास रखना, अब ये रेशियो बढ़ गया, यानी आरबीआई जो है अब अपने रेशियो को बढ़ा दिया। पहले आरबीआई सपोज कर लो एटी परसेंट रखता था, अब इसको बढ़ा के आरबीआई सपोज नाइंटी परसेंट पैसा रखने लगा, तो इससे बैंक वालों के पास जो पैसा है वो पैसा क्या हो जाएगा, घट जाएगा, यानी पैसा क्या हो जाता है, घट जाता है। सिंपल बात है, अगर सीआरआर बढ़ेगा तो पैसा घटेगा, अगर सीआरआर घटेगा तो बैंक का पैसा बढ़ेगा, याद रखना, ठीक है। अब ऐसे भी पूछ सकता है कि अगर सीआरआर बढ़ता है तो बैंक का लोन क्या होता है, घटेगा, क्योंकि सीआरआर बढ़ रहा है यानी कि आरबीआई बोल रहा है कि तुम हमको ज्यादा पैसा जब जमा करो मेरे यहाँ। अब अगर आरबीआई के यहाँ ज्यादा पैसा जमा होने लगा तो बैंक तो बैंक के पास पैसा कम होगा लोन देने के लिए, सीआरआर बढ़ेगा तो लोन घटेगा और लोन का रेट बढ़ेगा, अगर सीआरआर घटेगा तो लोन क्या होगा, बढ़ेगा, याद रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, एक मिनट, बाप रे, दो दिन से ये जो मौसम खराब है उस वजह से इतना ज्यादा तबीयत खराब हो गया है ना, क्या बताएं, खूब डलडा चू रहा है खूब नाक से। <laughs> डलडा का मतलब। चलो आओ पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, मजाक उजाक हो गया बहुत। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? What is true for the central bank. अच्छा सेंट्रल बैंक छूट गया, चलो देखते हैं क्या सही है। ऑप्शन ए, सेंट्रल बैंक का मतलब होता है सर जी आरबीआई, भारत का सेंट्रल बैंक है आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। केंद्रीय बैंक, केंद्रीय बैंक देश का सर्वोच्च बैंक है, apex bank of the country, बिल्कुल किसी भी देश का जो सेंट्रल बैंक होता है वो उस देश के बैंकों का बैंक होता है, सही बात है। और भारत का सेंट्रल बैंक है आरबीआई। ऑप्शन नंबर बी, केंद्रीय बैंक पर सरकार का स्वामित्व होता है, ओनरशिप ऑफ द गवर्नमेंट, बिल्कुल गवर्नमेंट का ओनरशिप होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का। केंद्र बैंक, केंद्रीय बैंक देश के बैंकिंग प्रणालियों का संचालक करता है, यानी regulates the entries banking system, regulates the entire banking system in the country, बिल्कुल सही है। जितने भी बैंक है उन सारे बैंकों को कंट्रोल करने का काम करता है। देखो ये जो आरबीआई है ना, भारत में जितना भी बैंक है, चाहे वो आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है या तो फिर बैंक ऑफ इंडिया है या तो केनरा बैंक है या पंजाब नेशनल बैंक है, जितने भी बैंक है, आईडीबीआई है, आईडीबीआई है, या तो फिर एचडीएफसी बैंक है, जितने भी बैंक है इन सारे बैंकों को कंट्रोल करने का काम आरबीआई करता है, इसीलिए आरबीआई बैंकों का बैंक है भारत में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, मुद्रा पूर्ति का नियमन कौन करता है? Who regulates money supply? Money supply को रेगुलेट करने का काम करता है प्लानिंग कमीशन यानी कि योजना आयोग। क्वेश्चन नंबर सेवन, और हाँ कोई क्वेश्चन का आंसर अगर आपको लगता है कि हम गलत बता दिए हैं तो प्लीज उसको कमेंट करके हमको जरूर बता देना। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2015 और 20 में पूछा है, 2023 में यह क्वेश्चन पूछा जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत में एक रुपया का नोट जारी करता है, in India one rupee note is issued by. देखो पांच रुपया, दस रुपया, बीस रुपया, पचास रुपया, सौ रुपया, दो सौ रुपया, पांच सौ रुपया, ये सब नोट तो आरबीआई छाप देता है, लेकिन ये जो एक रुपया का जो नोट है ये कौन छापता है? तो आपको याद रखना होगा एक रुपया का नोट भारत सरकार का वित्त मंत्रालय यानी कि finance ministry of government of India, वित्त मंत्रालय, इसके जगह कभी-कभी लिखा हुआ रहेगा वित्त मंत्रालय यानी कि फाइनेंशियल मिनिस्ट्री, तो याद रखना फाइनेंशियल मिनिस्ट्री जो है इसको छापता है, वित्त मंत्रालय को हक है वही जो है वो एक रुपया का नोट वगैरह छापता है। नौ नंबर, व्यावसायिक बैंक यानी कि द कमर्शियल बैंक, 2016 का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट। व्यापारिक बैंक क्या करता है? जमा स्वीकार करता है, एक्सेप्ट डिपॉजिट बिल्कुल सही, ऋण देता है, एडवांस एडवांसेस लोन बिल्कुल सही, लोकर आदि की सुविधा देता है, भाई बिल्कुल सही, लोकर फैसिलिटी देता है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नौ पे बोल रहा है भारत में व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 2023 के लिए। In which year were commercial banks nationalised in India? Nationalisation का मतलब क्या होता है समझना, हाँ नेशनलाइजेशन का मतलब होता है कि अगर कोई भी प्राइवेट बैंक्स है, उन प्राइवेट बैंक्स को जब प्राइवेट बैंक से पब्लिक बैंक में बदला जाता है तो वो कहलाता है नेशनलाइजेशन। यानी जो निजी बैंक है उनका जब सार्वजनिकरण किया जाता है, निजी क्षेत्र से सार्वजनिक क्षेत्र में होता है, तो वो कहलाता है नेशनलाइजेशन। और इंडिया में ये जो नेशनलाइजेशन सबसे पहली बार जब हुआ था नेशनलाइजेशन, तो वो हम लोगों का हुआ था, हम लोगों का नेशनलाइजेशन हुआ था 1969 को। कितने तारीख को? तो 1969 को 19 जुलाई को जो है वो नेशनलाइजेशन हुआ था। और उस समय भारत में जो 14 बैंक था उन 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, यानी नेशनलाइजेशन किया गया था 14 बैंकों का। कब? 19 जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर को। ठीक है, राइट आंसर ये होगा। टेन नंबर, किस विधि से हम बैंक से मुद्रा निकाल सकते हैं? Through which method we can withdraw money from bank. तो सब सबके द्वारा भाई विड्रॉ फॉर्म से निकाल सकते हैं, चेक से निकाल सकते हैं, एटीएम से निकाल सकते हैं, सबसे निकाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, मुद्रा का कार्य है, the function of money is, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है 2023 के लिए। ठीक है, मुद्रा का कार्य है इनमें से सभी, मूल्य का माध्यक है यानी मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, मूल्य का मापक यानी मेजर ऑफ वैल्यू, मूल्य का संचय स्टोर ऑफ वैल्यू, सब। क्वेश्चन नंबर 12, ये भी क्वेश्चन जो है इस साल पूछा था। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया क्या है? What is Central Bank of India? तो हम सबको पता है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया जो है वो भारत का कौन सा बैंक है? RBI, Reserve Bank of India को भारत का सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कहा जाता है क्योंकि ये भारत का सर्वोत्तम बैंक है। क्वेश्चन नंबर तेईस तेरह मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 2023 के एग्जाम के लिए। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? Reserve Bank of India was established. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है इसकी स्थापना आपका किया गया था 1 अप्रैल 1935 को। कब स्थापना किया गया था? 1 अप्रैल 1935 को स्थापना किया गया था और उस समय इसकी स्थापना जो है वो 5 करोड़ रुपये से इसकी स्थापना की गई थी। कितने से? 1935 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बनाया गया था और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई को बनाया गया था और उस समय जो है 1 अप्रैल 1935 को 5 करोड़ रुपया से इसको बनाया गया था। उस समय इसका जो पेड अप कैपिटल था वो 5 करोड़ रुपया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो <coughs> नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर, एक मिनट भाई थोड़ा टच काम नहीं कर रहा है। हाँ, क्वेश्चन नंबर 14, एटीएम का संपूर्ण नाम क्या है? What is the full form of ATM? तो एटीएम का फुल फॉर्म होता है automatic teller machine. Question number <clears throat> question number 15, वस्तु विनिमय प्रणाली के निम्नलिखित में कौन सी कठिनाइयां है? Which one is the difficulty of barter system? वस्तु विनिमय प्रणाली ऐसा सिस्टम जहां वस्तुओं के बदले वस्तुओं और सेवाओं के बदले सेवाओं का अदला बदली किया जाता है, यानी एक सामान को दूसरे सामान से बदल दो। ये तब होता था जब मुद्रा का विकास नहीं हुआ था, यानी जो मनी था उतना ज्यादा डेवलप नहीं था और उसका कठिनाई इनमें से सब होता था। वस्तु विनिमय प्रणाली में ये सब कठिनाइयां पाया जाता था। क्वेश्चन नंबर 16, केंद्रीय बैंक का मुख्य कार्य है, main function of central bank is. Central bank का मुख्य कार्य क्या है? तो सब सेंट्रल बैंक का सब मुख्य कार्य है, सेंट्रल बैंक यानी कि आरबीआई, ठीक है। भारत में जो आरबीआई है उसका मुख्य कार्य है केंद्रीय बैंक सरकार का बैंकर या एजेंट होता है, बिल्कुल सही है। बैंकों का बैंक होता है, बिल्कुल सही है। नोट इशू करता है, नोट छापता है, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 17, सन 2016 में किए गए विमुद्रीकरण, विमुद्रीकरण मतलब होता है डेमोनेटाइजेशन। डेमोनेटाइजेशन का मतलब वो भाई जो नोट बंद कर दिया गया था, 500 और 1000 का नोट बंद कर दिया गया था ना, तो डिमोनेटाइजेशन में 500 और 1000 के नोट को बंद कर दिया गया था। देखो कितना इजी इजी कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है ना। चलो क्वेश्चन नंबर 18, वस्तु विनिमय प्रणाली का एक दोष निम्नलिखित में से कौन सा है? Which of the following is a defect of barter system of exchange. तो बार्टर सिस्टम में जो है सबसे पहला वस्तु की कीमत का निर्धारण में आसान, बोल रहा है डिफिकल्टी, ये आसान हुआ, इजी ऑफ प्राइसिंग, तो इजी है तो डिफिकल्टी थोड़ी है वो, ये नहीं होगा।
आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव, हाँ ये राइट आंसर है, लेक ऑफ डबल कोइंसिडेंस। और ये फिर बोल रहा है आसान, ये आसान, तो बोल रहा है आसान वाला चीज थोड़ी बोल रहा है, इजी थोड़ी बोल रहा है, क्या डिफिकल्टी था, तो डिफिकल्टी के लिए ऑप्शन भी सही है, बाकी ए सी और डी तो इजी वाला बोल रहा है। Question number 19 most important question, विश्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई थी? When was World Bank establish? तो आपको याद रखना होगा कि जो वर्ल्ड बैंक का गठन किया गया था हम लोगों का, वो गठन किया गया था आपका 1944 को गठन किया गया था। और कब? यूरोप और जापान के बीच जब सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था उसके बाद जो है इसका गठन किया गया था। कहाँ? तो ब्रिटन वुड समामेलन, अमेरिका में ब्रिटन वुड समामेलन हुआ था, उसमें जो है ट्विन सिस्टर के नाम से दो चीजों का गठन किया गया था। एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ को बनाया गया था और दूसरा आपको बनाया गया था वर्ल्ड बैंक को। ये दो चीजों को जो है वो 1944 को ब्रेटन वुड्स समामेलन में बनाया गया था। और ये जो वर्ल्ड बैंक को बनाया गया था उस समय वर्ल्ड बैंक का नाम वर्ल्ड बैंक नहीं था, उस समय उनका नाम उस, उसका नाम था आई बी आर डी, ये नाम था। इस नाम को आगे जाकर के बदल करके इसका नाम वर्ल्ड बैंक रख दिया गया था, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर आई बी आर डी का फुल फॉर्म क्या है, तो उसका फुल फॉर्म होता है industrial bank for reconstruction and development. यानी कि ये जो सेकेंड वर्ल्ड वार होने के बाद ये जो देशों को इतना नुकसान पहुंचा था, तो वहां के इकोनॉमिक को रीबिल्ड करने के लिए, दोबारा से इकोनॉमिक्स को ग्रोथ करने के लिए जो है वो वर्ल्ड बैंक यानी आईबीआरडी को बनाया गया था, ठीक है। हो गया बैंकिंग में इतना क्वेश्चन कर लो भाई, बहुत है। चलो आगे बढ़ते हैं। बैंकिंग के बाद हम लोग टॉपिक नंबर टेन पे आते हैं, सरकारी बजट एवं अर्थव्यवस्था। बस बस दो और यूनिट है, इसके बाद खत्म हो जाएगा पार्ट बी। भाई मैराथन क्लास है ना, ये तो थोड़ा लंबा तो चलेगा ही, थोड़ा एडजस्ट तो करना ही पड़ेगा। मैराथन क्लास मतलब थोड़ी भाई दस या बीस मिनट का क्लास होता है, मैराथन मतलब लंबा क्लास होता है ना, कम से कम एक घंटा डेढ़ घंटा, ठीक है। और इससे भी लंबा जब बनेगा तो हम लोग पढ़ेंगे इसको, इससे लंबा तीन घंटा चार घंटा का भी वीडियो आएगा, उस समय <laughs> पेशेंस रख के पढ़ना पड़ेगा। चलो भाई, सरकारी बजट एवं अर्थव्यवस्था। अच्छा भाई, बजट क्या होता है? Government budget and the economy. देखो बजट का मतलब क्या होता है, गवर्नमेंट बजट जो है एक ऐसा स्टेटमेंट होता है जिसमें गवर्नमेंट ये बताता है कि भाई देखो मेरे पास इतना रुपया है, हम इतना पैसा कमाए हैं और इन पैसे को हम कहाँ कहाँ पे खर्च करेंगे, इसके बारे में बताता है। जो स्टेटमेंट वही होता है सरकारी बजट यानी कि गवर्नमेंट बजट। उसमें अपना इनकम कहाँ कहाँ आया, कितना इनकम है और वो इनकम कहाँ कहाँ पे खर्च करेगा उसके बारे में बताता है। यानी प्राप्ति और भुगतान, यानी प्राप्ति और व्यय के बारे में, यानी इनकम, रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर के बारे में बताता है। बेसिकली बजट जो है वो दो तरीके का होता है, एक संतुलित होता है, एक और असंतुलित। संतुलित का मतलब होता है हम लोगों का बैलेंस बजट और असंतुलित का मतलब होता है अनबैलेंस बजट, ठीक है। अनबैलेंस बजट दो कंडीशन से हो सकता है, जब इनकम और एक्सपेंडिचर एक दूसरे के बराबर ना हो, दोनों एक दूसरे के ऊपर नीचे हो, ठीक है। चलो अब इसके ऊपर हम लोग जो है वो क्वेश्चन आंसर बनाने स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या क्या है, ठीक है।
चलो भाई आगे बढ़ते हैं। रुको जी, थोड़ा टच ही नहीं काम करता है कभी कभी। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष करों का जोड़ है? Which one is the following is a pair of direct tax. यानी जब कभी भी हम लोग डायरेक्ट टैक्स को कैलकुलेट करेंगे तो यहां से किसको जोड़ेंगे? तो डायरेक्ट टैक्स में wealth tax and income tax को जोड़ा जाता है, संपत्ति कर और आयकर। बाकी ये जितना भी टैक्स आप लोगों को दिया है ये सभी लोग सभी जो है ये इनडायरेक्ट टैक्स है। कौन सा टैक्स है? इनडायरेक्ट, यानी कि प्रत्यक्ष कर है। सॉरी सॉरी गलत बोल, हाँ ठीक है, इनडायरेक्ट टैक्स है यानी कि अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है। बोला डायरेक्ट टैक्स क्या है? तो वेल्थ टैक्स और इनकम टैक्स डायरेक्ट होता है। अब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स क्या है? तो डायरेक्ट टैक्स ऐसा टैक्स होता है जो जिस आदमी के ऊपर लगता है उसका पेमेंट उसको ही करना पड़ता है। इनडायरेक्ट टैक्स ऐसा होता है जो लगाया किसी और पे जाता है लेकिन इसका पेमेंट कोई और करता है। Income tax, income tax, property tax, wealth tax, gift tax, income tax, property tax, wealth tax और गिफ्ट टैक्स, ये डायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल है, ठीक है। इसके बाद आपका जीएसटी हो गया, जीएसटी हो गया, सेल टैक्स हो गया, सर्विस टैक्स हो गया, एक्साइज ड्यूटी हो गया, कस्टम ड्यूटी हो गया, ऑक्टोरी हो गया, टोल टैक्स हो गया, ये सब इनडायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू पे। निम्न में से कौन सी प्राथमिक घाटे का सही माप है? Which of the following is correct measure of primary deficit, यानी प्राथमिक घाटा। तो सिंपल सा बात है, प्राथमिक घाटा जो है, प्राथमिक घाटा उसका मतलब हम लोगों का होता है, ध्यान से समझना, हाँ, प्राथमिक घाटे का मतलब होता है जब हम लोग राजकोषीय घाटा में से माइनस कर देते हैं ब्याज का भुगतान, यानी यानी फिक्सल डिफिशिएट में से माइनस कर देते हैं इंटरेस्ट पेमेंट, तब मेरा निकल करके आ जाता है प्राइमरी डिफिशिएट, ठीक है। राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज का भुगतान, ये हम लोगों का राइट आंसर होगा, ठीक है। चलो आगे क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्न में से कौन अप्रत्यक्ष कर है? Which of which is included in indirect tax. तो हम अभी बताए थे ये जो हम लोगों का इनकम टैक्स होता है ये हम लोगों का होता है डायरेक्ट टैक्स, ठीक है। तो बोल रहा है इसके बाद वेल्थ टैक्स ये भी हम लोगों का डायरेक्ट टैक्स है, गिफ्ट टैक्स ये भी हम लोगों का डायरेक्ट टैक्स है। बोल रहा है कौन इनडायरेक्ट टैक्स है, तो भाई ए बी और डी ये सब तो डायरेक्ट टैक्स है। इनडायरेक्ट टैक्स होता है मेरा एक्साइज ड्यूटी यानी कि उत्पाद शुल्क, ये हम लोग का इनडायरेक्ट टैक्स है। क्वेश्चन नंबर फोर, असंतुलित बजट में इन एन अनबैलेंस्ड बजट, एक जो अनबैलेंस्ड बजट होता है उसमें क्या होता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बी और सी दोनों। अनबैलेंस्ड बजट का मतलब होता है आय की अपेक्षा व्यय अधिक होता है या घाटा ऋण या नोट छापकर पूरा किया जा सकता है। तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों सही है।
क्वेश्चन नंबर फाइव, बजट है, बजट इज, तो हम हमको पता है भाई बजट क्या होता है, तो बजट होता है सरकार की आय व्यय का ब्यौरा, is a description of income expenditure of government, बिल्कुल सही, गवर्नमेंट बताता है मेरा इतना पैसा यहाँ खर्चा करेंगे। सरकार की आर्थिक नीति का दस्तावेज, is a document of economic policy of government, बिल्कुल सही है। सरकार के नए कार्यक्रमों का विवरण, in a description of of non programmes of the government, बिल्कुल सही है, न्यू होना चाहिए यहाँ, ठीक है, न्यू प्रोग्राम्स, ठीक है, तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत का वित्तीय वर्ष है, फाइनेंशियल ईयर इन इंडिया, तो भारत का जो वित्तीय वर्ष है वो स्टार्ट होता है एक अप्रैल से और क्लोज होता है इकतीस मार्च, यानी एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च तक जो ईयर चलता है वो होता है कैलेंडर ईयर, ठीक है। इसको अकाउंटिंग ईयर, सॉरी इसको बोला जाता है फाइनेंशियल ईयर, इसको अकाउंटिंग ईयर भी बोला जाता है। कैलेंडर ईयर तो स्टार्ट होता है एक जनवरी से और क्लोजिंग होता है इकतीस दिसंबर को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, बजट प्राप्तियों के संगठक सम्मिलित कौन में, बजट प्राप्तियों के संगठक निम्नलिखित में कौन है? Which is a component of budget receipts. Budget दो चीजों से मिलकर के बनता है बजट, एक होता है रेवेन्यू और एक होता है कैपिटल। बजट रिसिप्ट दो तरीके का होता है, प्राप्तियां दो तरीके का होता है, एक है आयगत प्राप्तियां और एक है एक है आयगत प्राप्तियां, राजस्व प्राप्तियां नहीं आयगत, एक है आयगत प्राप्तियां और एक होता है पूंजीगत। दो ही पैसा मिलता है, या तो बार बार मिलेगा आयगत यानी कि रेवेन्यू, और एक बार मिलेगा तो पूंजीगत यानी कि कैपिटल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। डी पे बोल रहा है सरकार के कर राजस्व के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है? 2020 का क्वेश्चन है, most important. Tax revenue of the government include, Bharat के टैक्स रेवेन्यू में सब आता है क्योंकि सब तरीके का टैक्स गवर्नमेंट लगाती है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, अप्रत्यक्ष कर है direct tax, income tax direct tax होता है, गिफ्ट टैक्स दोनों होता है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर टेन, बजट के संगठक निम्नलिखित में कौन सा है? Which is component of a budget. तो भाई बजट में दोनों चीज आता है, बजट रिसिप्ट्स और बजट एक्सपेंडिचर, यानी प्राप्ति और व्यय दोनों ही चीज जो है वो बजट में शामिल होता है, तो राइट आंसर होगा सी। बजट का मतलब आय और व्यय को बताएगा, तो इनकम और एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर को बताएगा, तो सी इसका राइट आंसर होगा। पंद्रह नंबर, प्रत्यक्ष कर वह कर है जो उसी मनुष्य द्वारा दिया जाता है जिस पर वह कानूनी तौर पर लगाया जाता है, ऐसा किसने कहा? A direct tax is really paid by the person on whom it legally imposed. Who who said this? यानी कि किसने कहा था कि प्रत्यक्ष कर जो है जिस आदमी पे लगाएगा उसी आदमी को पेमेंट करना होगा। ए तुमको काम दिए हैं तो तुम करो, नहीं तो डांटेंगे। तुमको काम दिए हैं तो तुम करो, तुमको करना होगा, नहीं तो डांटेंगे। डांटने से याद रहेगा डाल्टन, डांटने से क्या याद रहेगा? डाल्टन। तुमको काम दिए हैं तो काम तुम करेगा, नहीं तो तुमको डांटेंगे। तो ये होता है डांटने से याद रहेगा डाल्टन, ठीक है। तो राइट आंसर होगा सी, डाल्टन। देखो कोई कोई चीज जितना इजी होगा हम भाई उतना इजी तो इसको समझाएंगे आप लोगों को, ताकि आप लोगों को कोई भी टेंशन या दिक्कत डाउट ना हो, ठीक है।
बोर तो होकर के नहीं ना भाग गए आप लोग, ठीक है, बोर मत होना क्योंकि भाई पढ़ना पड़ेगा ना, एग्जाम में आपको बैठना है, हमको नहीं। हम बैठते तो फिर तो कोई दिक्कतें नहीं होता। <laughs> क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है? Which of the following statement is true. बाप रे, इतना ज्यादा ऑप्शन है सर जी, हमको तो ऑप्शन समझे में नहीं आ रहा है। ठीक है, मत समझो, अभी हम ऑप्शन में बोले तो ऑप्शन डी पे ऑल ऑफ दिस होगा, ठीक से लगा सकते हैं, लेकिन रुको, इसमें बोल रहा है राजकोषीय घाटे, प्राथमिक घाटे और ब्याज भुगतान के योग होता है। यो राज, हाँ ठीक है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। थोड़ा पढ़ लेना, हाँ ऐसे भी सीबीएसई में पूछा गया क्वेश्चन है। तेरह नंबर पे बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सी राजस्व प्राप्ति नहीं है? Which of the following is not a revenue receipt. Revenue receipts का मतलब होता है ऐसा रिसिप्ट जो गवर्नमेंट को बार बार मिलेगा, तो रेवेन्यू रिसिप्ट्स यहां से कौन नहीं है? तो थर्टीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ऋणों की वसूली यानी रिकवरी ऑफ लोन। लोन का पैसा बार बार थोड़ी मिलेगा भाई, एक बार लोन का पेमेंट कर दिया हो गया। क्वेश्चन नंबर चौदह, बजट में हो सकता है, बजट में भी इंक्लूड, तो बोला गया है कि बजट में जो है वो हर कंडीशन हो सकता है, तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, क्योंकि रेवेन्यू डिफिशिएट हो सकता है, फिक्सल डिफिशिएट हो सकता है, प्राइमरी डिफिशिएट, आगम घाटा, वित्तीय घाटा, प्रारंभिक घाटा, सब हो सकता है। ठीक है, क्वेश्चन, और ये सब क्या होता है, इन सब का मीनिंग थोड़ा सा जरूर देख लेना, ठीक है, एग्जाम में पूछता है। पंद्रह पे बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सरकार का पूंजीगत व्यय है? Which of the following is capital expenditure of the government. Capital expenditure का मतलब होता है किस चीज के लिए गवर्नमेंट जो है वो साल में एक बार पैसा खर्च करता है, बार बार नहीं। ठीक है, इंटरेस्ट पेमेंट, इंटरेस्ट पेमेंट होता है एक बार, बार बार नहीं। सोलह नंबर पे बोल रहा है निम्न निम्न में से अप्रत्यक्ष कर का एक उदाहरण कौन सा है? Which of the following is an example of indirect tax. तो इनडायरेक्ट टैक्स में सेल टैक्स और एक्साइज ड्यूटी दोनों ही इनडायरेक्ट टैक्स होता है, तो राइट आंसर होगा सी। ये जो इनकम टैक्स है, आयकर जो है, ये डायरेक्ट टैक्स होता है। कौन सा टैक्स होता है? डायरेक्ट टैक्स, यानी कि ये प्रत्यक्ष कर होता है। और हमको क्वेश्चन में क्या बोल रहा है? अप्रत्यक्ष कर, तो ए और बी दोनों इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, आगे सत्रह नंबर, राजस्व व्यय एवं राजस्व प्राप्ति के अंतर को क्या कहते हैं? What is difference between revenue expenditure and revenue receipts is called. तो सिंपल सा बात है, राजस्व आय में से जब राजस्व प्राप्तियों को हम लोग घटा देंगे, यानी कि राजस्व आय में से किसको घटा देंगे? राजस्व आय में से राज, राजस्व व्यय में से, राजस्व व्यय बोल रहा है ना, रुको, राजस्व व्यय यानी कि खर्चा ज्यादा है, राजस्व व्यय माइनस राजस्व प्राप्ति, तो ये कहलाएगा राजस्व घाटा। देखो क्या बोल रहा है इंग्लिश में सुनना, हाँ, राजस्व व्यय में से राजस्व प्राप्ति को घटाएंगे तो राजस्व घाटा का फॉर्मूला होता है राजस्व घाटा इज इक्वल टू राजस्व व्यय माइनस राजस्व प्राप्तियां, ये इसका फॉर्मूला होता है एगो, ठीक है। यानी ये जो हम लोग का रेवेन्यू डिफिसिएट है उसका फॉर्मूला होता है revenue expenditure minus revenue income, यानी एक्सपेंडिचर ज्यादा है इनकम कम है तो घाटा होगा, तो राजस्व घाटा, ठीक है, राजस्व घाटा, क्योंकि क्वेश्चन में देखो राजस्व राजस्व बोला तो आंसर में भी राजस्व मेंशन करेंगे। अठारह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर का एक उदाहरण है? Which of the following is an example of direct tax. तो भाई ये जो हम लोगों का आपका कॉर्पोरेट टैक्स जो है ये हम लोगों का डायरेक्ट टैक्स होता है, बाकी सब जो है वो इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। GST, excise duty, tariff indirect tax है, ये कॉर्पोरेट टैक्स जो है हम लोगों का डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर का एक उदाहरण है? अरे अरे अभी ये क्वेश्चन पढ़े ना, रिपीट हो गया गलती से। उन्नीस नंबर, राजस्व घाटा क्या होता है? What is revenue deficit. भाई अभी अभी तो हम लोग पढ़े थे ना कि राजस्व घाटा का मतलब क्या होता है, तो राजस्व घाटा का मतलब होता है जब राजस्व व्यय में से राजस्व प्राप्तियों को घटा देंगे, यानी डिफिसिएट, रेवेन्यू डिफिसिएट का मतलब होता है difference between revenue expenditure and revenue receipt. अभी तो हम लोग इसको पढ़े थे ऊपर में क्वेश्चन को, है ना। चलो हो गया, ये हम लोगों का खत्म हो गया लेसन टेन भी। अब एक लास्ट चैप्टर, एक लास्ट यूनिट बचेगा पार्ट बी का, इसके बाद ये भी हम लोगों का पूरा तरह से खत्म हो जाएगा। I hope हर चीज आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। कोई भी दिक्कत, डाउट, परेशानी है तो प्लीज हमको कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके जरूर पूछ लेना कि सर ये क्वेश्चन नहीं समझ में आया, एक बार और समझा दो। और अगर कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो उसका स्क्रीनशॉट लेकर के टेलीग्राम ग्रुप पे हमको मैसेज कर देना, हम वहां सेपरेटली आप लोगों को उसका आंसर जरूर समझा देंगे, ठीक है। चलो भाई उतना देर से हम लोग पढ़ रहे हैं, अब है एक लास्ट चैप्टर, पढ़ते हैं और खत्म करते हैं पार्ट बी का पूरा मैराथन क्लास को, ठीक है। चलो इसका पहला क्वेश्चन, और इसमें ना चीजों को आपको थोड़ा सा एक से दो बार इन चीजों को थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। अगर आप कहीं पे कंफ्यूज होइएगा कि इसका आंसर क्या है तो इसको थोड़ा सा एक दो बार आप रिपीट कर लेना, ठीक है। भुगतान संतुलन की निम्नलिखित में कौन सी विशेषता है? Which one is the features of balance of payment. तो एक जो बैलेंस ऑफ पेमेंट होता है इनमें से सभी, ऑल ऑफ these, ये सब इसका फीचर होता है। क्वेश्चन नंबर टू, अदृश्य मदों के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे सम्मिलित किया जाता है? Which one is which one is the invisible item of balance of payment. यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट में जो है यहां से किसको हम लोग इंक्लूड करते हैं, तो इनमें से सभी को जो है हम लोग इंक्लूड करते हैं, ठीक है। आगे थ्री नंबर, भुगतान संतुलन में निम्नलिखित में से कौन सी दृश्य मद है? Which one is the visible item of balance of payment. Balance of payment में यहां से जो है हम लोग किसको दिखाते हैं? देखो डी पे ऑल ऑफ दिस बोला, मार दो ऑल ऑफ दिस को टिक, उतना ज्यादा सोचने का जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, व्यापार संतुलन का अर्थ होता है बैलेंस ऑफ ट्रेड मींस, आपका व्यापार जो है वो बैलेंस में है, इसका मतलब है कि वस्तुओं का आयात एवं निर्यात आप सही से किए हैं, import and export of goods, ये कहलाता है आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट यानी balance of trade. Balance of trade actual में इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को, आयात और निर्यात को बताता है आपका व्यापार संतुलन, ठीक है। अगर आपका आयात अगर आपका आयात कम है और निर्यात ज्यादा है, यानी कि आप एक्सपोर्ट ज्यादा कर दिए हो, इंपोर्ट कम किए, निर्यात ज्यादा कर दिए, आयात कम किए, तो आपका व्यापार अनुकूल है, ठीक है। व्यापार क्या है, अनुकूल है, यानी आपका जो ट्रेड है वो आपके आ, फेवर फेवर में है। और उसी का उल्टा अगर आप अगर आप आयात ज्यादा कर लिए, मतलब मंगा ज्यादा दिए, दूसरे देशों से ज्यादा सामान मंगा दिए और निर्यात कम किए हैं, तो ये कहलाता है आपका व्यापार प्रतिकूल, यानी कि बैलेंस अनफेवर, ठीक है, ट्रेड अनफेवर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, भुगतान संतुलन में असमानता के कारण है, the reason of imbalance in balance of payment. Balance of payment base, देखो बैलेंस ऑफ ट्रेड आयात निर्यात को बताता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को बताता है, और बैलेंस ऑफ पेमेंट यानी व्यापार, बैलेंस ऑफ ट्रेड यानी भुगतान संतुलन पेमेंट को बताता है कि एक देश दूसरे देश के साथ कितना आयात कितना पेमेंट किया। समझ में आ रहा है हम क्या बोल रहे हैं? देखो हम ये समझाने का कोशिश कर रहे हैं कि एक देश दूसरा देश में क्या आयात निर्यात किया, ये व्यापार संतुलन बताता है। एक देश दूसरे देश के साथ कितना इंपोर्ट और एक्सपोर्ट किया है ये बताता है balance of trade. Balance of payment यानी कि भुगतान संतुलन ये बताता है कि एक देश दूसरे देश को कितना पैसा दिया या कितना पैसा मिला। पेमेंट का जब बात होगा, लेन देन का बात होगा, तब ये बैलेंस ऑफ पेमेंट होगा। और जब व्यापार का बात होगा, आयात निर्यात का बात होगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बात होगा, तो वो बैलेंस ऑफ ट्रेड यानी व्यापार संतुलन होगा, ठीक है। तो ये जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, ये पेमेंट जो है वो कब अनबैलेंस हो जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ दिस, इन सभी कारण से जो है वो अनबैलेंस मेरा हो जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। सिक्स पे बोल रहा है स्थिर विनिमय दर के निम्नलिखित में से कौन से रूप हैं। स्थिर विनिमय दर के निम्नलिखित में से कौन से रूप हैं। इंग्लिश में बोल रहा है which one is a kind of fixed exchange rate. तो याद रखना आप कि ये जो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट जब भी तय होता है, तो ये फिक्स्ड एक्सचेंज रेट जब भी तय होता है तो इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का, एक मिनट रुको, हाँ सिक्स का राइट आंसर होगा option number D, which one is a kind of fixed exchange rate. अच्छा, fixed exchange rate option number C इसका राइट आंसर होगा। ये दोनों के कारण, ये दोनों होता है। विदेशी विनिमय दर का निर्धारण होता है, foreign exchange rates is determined by, 2016 का क्वेश्चन है, 2023 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट। विदेशी विनिमय दर पता है किस चीज से तय होता है? मांग और पूर्ति से। याद रखना भाई, किसी भी वस्तु का कीमत का निर्धारण मांग और पूर्ति से ही होता है भाई, मांग और पूर्तियों के द्वारा होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर एट, भुगतान शेष के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी मदें सम्मिलित होती है? Which items are included in balance of payment. 2013 का क्वेश्चन है। बैलेंस ऑफ पेमेंट में यहां से कौन कौन सा चीज को शामिल किया जाता है? तो आठ का राइट आंसर होगा हम लोगों का ऑप्शन नंबर डी, सबको। नाइन पे बोल रहा है व्यापार क्षेत्र में कौन सी मदें सम्मिलित है? Which items is included in balance of trade. तो बैलेंस ऑफ ट्रेड का बात हो रहा है तो इसका भी, इसका बैलेंस ऑफ ट्रेड, ठीक है, एक मिनट रुको, balance of trade, balance of trade, तो बैलेंस ऑफ ट्रेड जब करेंगे तो उन चीजों का ट्रेड करेंगे जो विजिबल होगा। Option number C right answer होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन, भुगतान शेष का घटक है, द कंपोनेंट या components of business of payment is या आर. तो बिजनेस ऑफ पेमेंट में जो है आपका आता है इनमें से दोनों, ए और बी दोनों, करंट एसेट और करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। जब बैलेंस ऑफ पेमेंट बनाते हैं ना तो इसके रिगार्डिंग दो अकाउंट बनाया जाता है, एक आता है करंट अकाउंट और एक होता है हम लोगों का कैपिटल अकाउंट, दोनों आता है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर इलेवन, पूंजी खाते के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे शामिल किया जाता है? Which one is the item of capital account. यानी जब हम लोग कैपिटल अकाउंट बनाते हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट में जब कैपिटल अकाउंट बनाते हैं तो इनमें से किसको शामिल करते हैं? इनमें से सभी को। क्वेश्चन नंबर बारह, चालू खाते में निम्नलिखित में कौन सी मदे है? Which one is the item of current account. देखो वो कैपिटल अकाउंट था, ये करंट अकाउंट है, तो जब करंट अकाउंट बनाते हैं तो करंट अकाउंट में भी इनमें से सभी को दिखाते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, भुगतान शेष की संरचना में निम्नलिखित में कौन से खाते सम्मिलित होते हैं? Which account is included in the composite composition of balance of payment. जब बैलेंस ऑफ पेमेंट बनाते हैं तो भाई जाहिर सी बात है दोनों को दिखाते हैं, अभी तो हम लोग पढ़े थे इसको। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विनिमय दर के निम्नलिखित में कौन से रूप हैं? Which one is the kind of exchange rate. तो एक्सचेंज रेट जो होता है वो क्या होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? Which of the following is true. अब देखो भाई आंसर जो है वो उतना लंबा दिया है, ऑप्शन उतना लंबा दिया है, हम बोले थे डी पे अगर ऑल ऑफ दिस दिखेगा तो मार देना, वो नहीं दिखेगा तो सी पे अगर ए और बी दोनों होगा तो मार देना। क्वेश्चन नंबर सोलह, विदेशी विनिमय दर का निर्धारण होता है, foreign exchange rate is determined. हम अभी बोले विदेशी विनिमय दर तय होता है मांग और पूर्ति के द्वारा, तो देखो भाई मांग और पूर्ति कहीं है, हाँ देखो मांग एवं पूर्ति यानी डिमांड एंड सप्लाई के द्वारा, तो राइट आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से कौन सा मद भुगतान संतुलन के चालू खाते का एक घटक है? Which of the following item is a component of current account of balance of payment. ये इस साल का क्वेश्चन है, ठीक है, कि बैलेंस ऑफ पेमेंट में जो है यहां से किसको शामिल करते हैं, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, वस्तुओं का निर्यात यानी एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स को, ठीक है।
एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स, उसका पेमेंट आता है। भुगतान संतुलन में असंतुलन का निम्न में से कौन आर्थिक कारण है? Which one of the following is the economic reason of imbalance in balance of payment. क्या हो जाएगा जिससे बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो इम्बैलेंस हो जाएगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राजनीतिक कारण, ठीक है। अच्छा, अगर ऑप्शन नंबर डी देके ऑल ऑफ दिस रखता ना तो मार देते उसको। क्वेश्चन नंबर 19, पूर्ति आधिक्य की स्थिति में किसी वस्तु की कीमत में डोट होने की प्रवृत्ति होती है। In the situation of excess of supply the tendency of price of goods. Simple सा बात है, अगर सप्लाई ज्यादा हो गया तो प्राइस भी क्या होगा उसका भाई, बढ़ेगा, ठीक है। 19 का राइट आंसर होगा हम लोग का ऑप्शन नंबर, एक मिनट रुको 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 रुको, गलत बोल रहे हैं ना, एक मिनट समझो। माँ अगर बाजार में किसी भी चीज का आप पूर्ति ज्यादा कर दिए, यानी कि मार्केट में क्या ज्यादा कर दिए, सप्लाई, बहुत सारा गुड्स को मार्केट में बेचने के लिए आप भेज दिए, सप्लाई कर दिए, उतना ज्यादा डिमांड था ही नहीं, और अगर सप्लाई बहुत ज्यादा है तो आप चाहोगे कि आपका सामान मार्केट में बिके, आपका सामान मार्केट में बिकेगा और बहुत ज्यादा सामान सप्लाई करके रख दिए, यानी आपको सामान को सस्ता दाम पे बेचना होगा, यानी दाम कम करना होगा, ठीक है। यानी सप्लाई जब बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो उसका दाम जो है वो कम हो जाता है, ठीक है। फोर बी इसका राइट आंसर होगा। 20 नंबर पे बोल रहा है उच्चतम निर्धारण कीमत में बाजार में डॉट डॉट की स्थिति उत्पन्न होती है। Due to maximum fixed price the situation dot dot arises in market. तो मार्केट में किस तरीके का सिचुएशन अराइज हो जाता है तो उससे मांग जो है वो आधिक्य हो जाता है, डिमांड जो है वो एक्सेस हो जाता है उस समय में। आगे क्वेश्चन नंबर 19, निम्न में से किस परिस्थिति में मुद्रा की पूर्ति में कमी हो सकती है? In which of the following situations there can be decrease in supply of money. क्या ऐसे होगा जिससे मनी का सप्लाई जो है वो घट जाएगा? तो हम अभी मनी एंड बैंकिंग वाला टॉपिक पे आपको ये क्वेश्चन समझाए थे कि जब सी आर आर इंक्रीज हो जाएगा, सी आर आर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, तब उस समय मनी का सप्लाई घट जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 में बोल रहा है जब किसी देश की विदेशी विनिमय दर का निर्धारण बाजार की शक्तियों के द्वारा होता है तो इस प्रकार की विनिमय दर को क्या कहा जाता है? When the foreign exchange rate of a country is determined market forces then what is type of exchange rate is called. तब इसको किस तरीके के एक्सचेंज रेट बोला जाता है? तब इसको बोला जाता है हम लोगों का तितरी, तितरी विनिमय यानी फ्लोटिंग एक्सचेंज, फ्लोटिंग यानी कि बढ़ते घटने वाला, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर 23 पे आते हैं, निम्नलिखित में से भुगतान संतुलन के चालू खाते का एक घटक कौन सा है? Which of the following is a component of current account of balance of payment. तो जब बैलेंस ऑफ पेमेंट बनाते हैं तो यहाँ का जो आपका कंपोनेंट होगा वो वस्तुओं का आयात यानी इंपोर्ट ऑफ गुड्स के रिगार्डिंग आता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स के रिगार्डिंग हो जाता है, ठीक है। बस इतना ही जो है हम लोगों का पार्ट बी का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप इतने क्वेश्चंस को अच्छे से कर लेते हो ना तो इससे आपका क्वेश्चन बैंक्स हो जाएगा, इससे आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो जाएंगे, इससे आपका मॉडल पेपर हो जाएगा और एग्जाम में ये आपको बहुत हेल्प करेगा। इसके अलावे अगर मान लो कि क्वेश्चन में या आपके इसके अलावे अगर मॉडल पेपर में कोई और क्वेश्चन मिलेगा तो हम आप लोगों को समय समय पर जो है वो देते रहेंगे। बस भाई हो गया, फाइनली खत्म हो गया हम लोगों का आज का मैराथन क्लास। आशा करता हूं कि आप लोगों को हर एक क्वेश्चन अच्छा से समझ में आया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन में दिक्कत, डाउट, परेशानी है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है, या तो कमेंट कर करके मारो या कमेंट फेंक फेंक के मारो। जो भी दिक्कत, डाउट, परेशानी है आप हमको कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके पूछ सकते हो। इसी तरीके से हर एक सब्जेक्ट का हम एक एक मैराथन क्लास आप लोगों के लिए लेके आएंगे, क्योंकि समय बहुत कम है, एक एक चैप्टर पढ़ने का समय नहीं है, तो एक मैराथन क्लास लाएंगे जिसमें हम लोग एक पूरे सब्जेक्ट्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव को अलग से और सब्जेक्टिव को अलग से हम लोग सोल्व करेंगे, ताकि कम समय में बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी हो जाए और एक ही वीडियो में वन शॉट रिवीजन हम लोग करेंगे कि एक ही वीडियो में ए टू जेड चीजों को हम लोग पढ़ ले, ठीक है। चलो भाई, आशा करता हूं वीडियो पसंद आई है, लाइक करो, पसंद आई है तो शेयर करो, कमेंट करो, और मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूं तो अपने सभी दोस्तों के बीच चैनल को जरूर शेयर कर देना ताकि वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर सके, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, मन लगा के पढ़ाई करो। कोई भी दिक्कत, डाउट, परेशानी है, कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आया है तो पूछो, उसका स्क्रीनशॉट लेकर के टेलीग्राम पे हमको मैसेज करो, मैं आपका सवालों का जवाब आपको जरूर दूंगा, ठीक है। चलो बाय, टेक केयर।